Hey kiddo, how are you? आज की akbar-birbal-ki-kahaniya-sabse-badi-chiz-garaj। एक दिन बीरबल दरबार में उपस्थित नहीं थे। जब भी ऐसा होता था तो बीरबल से जलने वाले सभासद बीरबल के खिलाफ बादशाह अकबर के कान भरने लगते थे। अक्सर ऐसा ही होता था, जब भी बीरबल दरबार में उपस्थित नहीं होते तब दरबारियों को मौका मिल जाता था। आज ऐसा ही मौका सभी को मिल गया। बादशाह के साले मुल्ला दो प्याजा की सौ पाए कुछ सभासदों ने कहा, जहाँपनाह, आप वास्तव में बीरबल को आवश्यकता से अधिक मान देते हैं। हम लोगों से ज़्यादा उन्हें चाहते हैं। आपने उन्हें बहुत सिर पर चढ़ा रखा है, जबकि जो काम वे करते हैं वो तो हम भी कर सकते हैं, मगर आप हमें कभी मौका ही नहीं देते। बादशाह को बीरबल की बुराई कभी भी अच्छी नहीं लगती थी, अतः उन्होंने उन चारों की परीक्षा लेने की सोच ली। बादशाह ने कहा, देखो आज बीरबल तो यहाँ है नहीं और मुझे अपने एक सवाल का जवाब आज चाहिए। यदि तुम लोग मेरे प्रश्न का सही सही जवाब देते हो तो तुम सबको इनाम मिलेगा, और अगर तुम लोगों ने जवाब गलत दिया तो तुम चारों को मैं फांसी पर चढ़वा दूंगा। बादशाह की बात सुनकर वो चारों घबरा तो गए, लेकिन उन्होंने कहा कि चलो ना, आज हम कुछ करते हैं, ये मौका है, इस मौके को हम जाने नहीं देंगे। उनमें से एक ने हिम्मत करके कहा, प्रश्न बताइए बादशाह सलामत। बादशाह ने कहा, संसार में सबसे बड़ी चीज़ क्या है? और अच्छी तरह सोचकर जवाब देना, वरना मैं कह चुका हूँ कि तुम लोगों को फांसी पर चढ़वा दिया जाएगा। बादशाह अकबर ने और कहा, अटपटे जवाब हरगिज नहीं चलेंगे, जवाब एक हो और बिल्कुल सही हो। बादशाह सलामत, हमें कुछ दिनों की मोहलत दी जाए, उन्होंने सलाह करके कहा। बादशाह ने कहा, ठीक है, तुम लोगों को एक सप्ताह का समय देता हूँ। चारों दरबारी चले गए और दरबार से बाहर आकर सोचने लगे कि सबसे बड़ी चीज़ क्या हो सकती है। एक दरबारी बोला, मेरे राय में तो अल्लाह से बड़ा कोई नहीं है। दूसरा बोला, अल्लाह कोई चीज़ नहीं है, कोई दूसरा उत्तर सोचो। तीसरे ने कहा, सबसे बड़ी चीज़ भूख है जो आदमी से कुछ भी करवा देती है। चौथा बोला, नहीं नहीं, भूख भी बर्दाश्त की जा सकती है। फिर क्या है सबसे बड़ी चीज़? छह दिन बीत गए, लेकिन उन्हें कोई उत्तर नहीं सूझा। हार कर वे चारों बीरबल के पास पहुंचे और उसे पूरी घटना कह सुनाई। साथ ही हाथ जोड़कर विनती की कि प्रश्न का उत्तर बता दे। बीरबल ने मुस्कुराकर कहा, मैं तुम्हारे प्रश्न का उत्तर दूंगा, लेकिन मेरी एक शर्त है। चारों ने एक स्वर में कहा, हमें आपकी हर शर्त मंजूर है, बस आप हमें इस प्रश्न का उत्तर बताकर हमारी जान बख्शिए। चारों ने कहा, बताइए आपकी शर्त क्या है? बीरबल ने कहा कि आप में से दो लोग मुझे अपने कंधों पर बिठा लोगे, उसके बाद एक मेरा हुक्का पकड़ेगा और एक मेरे जूते लेकर चलेगा।
यह सुनते ही वे चारों सन्नाटे में आ गए। उन्हें लगा मानो बीरबल ने उनके गाल पर कसकर तमाचा मार दिया हो, मगर वे कुछ नहीं बोले। अगर मौत का खौफ न होता तो वे बीरबल का मुंह तोड़ देते, मगर इस समय वो मजबूर थे, अतः तुरंत राजी हो गए। दो लोगों ने अपने कंधों पर बीरबल की चारपाई उठाई, तीसरे ने उनका हुक्का, चौथा जूते लेकर चल दिया। रास्ते में लोग आश्चर्य से उन्हें देख रहे थे। दरबार में बादशाह भी यह मंजर देखा और वह मौजूदा दरबारियों ने भी कोई कुछ न समझ सका। तभी बीरबल बोला, महाराज, दुनिया में सबसे बड़ी चीज़ है गरज। अपनी गरज से यह पालकी यहाँ तक उठाकर लाए हैं। बादशाह मुस्कुराए और वे चारों सिर झुकाकर एक और खड़े हो गए। दोस्तों, मज़ा आया ना? ऐसी कहानी हम आगे ही सुनेंगे। सो स्टे ट्यून, बाय।